sociology of aging मां यहां लए स्वागर्छा sociology of aging and disability को आचको बसाई मां हमी महत पुन प्रश्ण जिबन संक्रमाण काल मां मिश्रित समा सास्त्री हरू को द्रिशिकोंड बारे George and Gold का भिचार हरू जल्फल गर्नोच मन्नि यवड़ा प्रश्ण राहना चाहांच discuss George and Gold's ideas about cross-fertilization of sociological perspective on life transition जिबन संक्रमाण काल को अतेन गरने योटा समिश्त्रीत तरीका वाब बिदी लाई मिश्रित बिदी cross-fertilization बनी चाहां पुमिका, सिद्धान्त, सामाजिक्तनाव, अनुसंदान र जिबन अबदी त्रिश्रीकोंड मद्दे एसलाई सवे भन्दा महत्त पुण एबं उदैमान पद्धती मानी चाहां इस संपुण अनुसंदान परंपरा सीमाहरू बर्द रूपमा क्ये ही प्री थक्षन जर्ज एन गोल्ड, 1993 का अनुसार, पिटालिन, 1983 ले सरप्रतम मिश्रीद बिदिलाई उपयुक्त तीनोटै अनुसंदान परंपराहरू मा परिचित गरायेका थिये उनले जीवनका घटना र संक्रमन वा जीवनमा उत्पन्न भयका परिबर्तन हरूलाई सामाजिक भूमिका हरको संदर्वमा परिचंड गर्न परने अहुले आयकाशन एसबी तीले बिगत का दिन मा बेक्तिले भोगे का सम्रचना गल सामाजिक तथा आर्थी कटना क्रम हरको अध्यन गर्न मदद गर्द गर्द छो दोस्रो संग्रमन हरू उदय हुने संदर्व अंतर्गत का भूमिका र भूमिका परिचान गर्ने प्रक्रिया दोवैलाई परिचन गर्ने र तेश्रमा सम्पोन जीबन अवधिमा प्रयक गर्ने ताकी औरू तीन ओटा अनुसंधान परमपरा सम्पोन प्रसंग हरू एकिकर्ण गर्न सकियोज। जीबन अवधि द्रिश्टी कोण का सीमा हरू पार गर्ने आनुभविक अध्यन हरू अर्था तनापसी दान्त रर भुमिकासी दान्त ले मिस्रित पदती क्रस्ट फोटिलाइजेशन को महत्तो इंकीत कर्दाशन। बालेकाल मा भयका पंची करण ले यूब आवस्ता का उपलब्ती हरू मा पार्ने प्रभाव समंधी गर्येका थुप्र अध्यन ले पनी मिस्रित वा बहु द्रिश्टी कोण का तत्त हरू इल्मेंस अफ मल्तिपल प्रस्पेक्टिब समेट ने करदाशन। समा सास्त्री हरू ले पनी प्रती खंडात्मक सर्व मा निद्रिश्टी कोण का आधार मा जीवन संक्रमन का अध्यन हरू गर्येनों परनी सुझाय काशन। उधारन को लागी वेटन 1990 ले भुमी का सिद्धानता रा तनाव सिद्धानता लाई समयचित गरी तेस तथे लाई एंकीत गरेकाशन। कि बिगत का घटनाहरू ले मानसिक स्वास्थे को संक्रमन का परिवर्तनमा प्रभाप पार्थाशन। पिटन कोई अरको अध्यनले जिवन नोबादी द्रिष्टिकोंड लाईव कोर्स प्रस्पेक्टिव र तनाव द्रिष्टिकोंड इस्ट्रेस प्रस्पेक्टिव बीज को समन्द उजागर गरेगोशो। इस अध्यन का नतीजा हरूले देखाये कछा कि मानसिक स्वास्थेको बर्तमान अपस्ताले बिगत देखीने संचाय भय का तत्तो हरुको तनाब हरुको इस्तर संग गनिस्ट समंद राखते छा। तेरे उच्छार निवनत हको संचित तनाब रमानसिक स्वास्ते तनाब हरुको बर्तो जो खिमका बीज अतेंत निकर समंद रहांचा। दुईवटा संपाधित वलिम हरुमा गरियेका कारे हरुले तनाब रभुमी का सिद्धानत ले जो निकसी को रूपमा द्रिष्टानत देखाशन। एकेन रोड एन गोरक द्वारा संपाधि पुष्टक 1990 ले तनाब परिवार रकारे का भुमी का हरुबिज को समंद परिच्छन करीगोशा। येस अध्यनमा जिबन वदी का मुद्धालाई तेती इस्तान दियेगोशा। तेसी गरी येथरीं गोटन को पुष्टक 1991 ले परिवार हरुको संक्रमर मा जोड दियेगोशा। येसमा समाबेस आठोटाई आनुभावी लेख हरुले भुमी का सिद्दानत र जिबनोवदी द्रिष्टी कोंड दुवैलाई जोड दियेगाशा। तर येसमा समाबेस थुप्रे अदेन हरु इसपस्तरुप मा तनापसंग संबन दिचन। येसप्रकार मिस्त्रित पद्दती का आधार मा अनुशंदान परंपरा हरुले थुप्रे सिद्दान द हरुलाई सम्यजित गर्षन पन्नेकुरा रखना सखिंच। English Marahna Sanchon discussed George and Gold's ideas about the Cross-Fertilization of Sociology perspective on social transition. Cross-Fertilization is a mixed way of studying life transition. It is the most important emerging theme in research on transition among the translation of role theory, social stress, research, and life courses perspective. The boundaries among these research traditions are increasingly and appropriately indistinct, according to George and Gold 1993. Paul 1983 was one of the first to articulate the utility of Cross-Fertilization across this research domination. He described examination of life event and transition in the context of social roles, noting that this approach would help to remedy the neglect of the strict and durable social and economic tendencies of stress. Likewise, Cohen 1991 notes that an acquired model of transition must include three parts. First, apply to both normative and non-normative transition. Second, examine both roles as the context within which transition emerses and role reorganization as an important outcome of transition. And three, apply across the life course, thus calling for the integration of themes in all three research transitions. Empirical studies that cross the boundaries of life course stress and role theories illustrate the payoff of Cross-Fertilization. Several studies, especially those that document the preceding effects of childhood deprivation on adult achievements and outcomes. Incorporate elements of multiple perspectives. Other examples must exploit. In that, the sociologists announce their intentions to study cross paradigms. Combining elements of role and stress theory, Witton 1990b, demonstrate that the role histories moderate the effect of transition on mental health. Another Witton's story links life course and stress perspective. Results of this study indicate that the effects of current stress on mental health were conditioned by the level of cumulative lifetime stress. Increased very high and very low levels of cumulative stress were associated with increased risks of mental health problems in the face of current stress. More so than where moderate levels of cumulative stress to recent edited volumes offer multiple illustrations of research that brought at least two of the research traditions. Akin wrote an course edited volume 1990 examines the links between stress, family, and work roles, although life course issues are not explicitly considered. Cohen and Hatton Rinkton's books 1991 focused on family transition and all eight empirical papers rally in part on role theory and life course perspective. Several also focused expletity on stress. Therefore, research based on the cross-fertilization of this research transition seems to be gathering memorandum. conferred hä preset autour of the system where e'of after trying to understand the wzgl tablespoon of the pitch. The first session is attorneys and the diaphragm of the system within three days ofgrund섪